कोड़ा गतानी समाचार बोटू ये महाराश्च छे ख़वर के हेड लाइन सुनी फिल्म अमिनेता दिली कुमार ना रहने भारत में गम के माहौल तब बढ़ ले बाका हैं से कि फिल्मी दुनिया के वैशन सितारा जे इतिहां सरच देलस आज वे दुनिया में नहीं खे रहाएं ख़वर तमाम प्रकार से चलत बढ़ हुए भारत के लोग गम जदा बढ़ें लेकिन सबसे अधिक पाकिस्तान के पेसावर के हर घर गम जदा बढ़ उनकर फरजंद मने आपन आदमी दिलीप साहब चल गई लोग काम का छोड़ के आग टीवी पे इमंजर देख रहल बाई पाकिस्तान के बाद भोजपुरिया समाचार बता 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 दुनों मुलक के बीच आपसी सवहार्द के लकीर खिच गई लेकिन ना तब पेशावर अपना दिलीप साहब के भूलल ना दिलीप साहब आपन 25 पेशावर भूल सकता है यहां दिलीप कुमार के 25 जनम पेशावर पाकिस्तान में भई रहा दिलीप कुमार चल गई नहीं लेकिन आखिरी दम तक उनकर सहर पेसावर उनका दिल से ना निकल सकते आपन सहर के लोग से लगातारी संपर्क में रहनी यही वजह रहे कि इनका मौत के खबर सुनते उनकर लाखोच चहेता सोशल मीडिया पे अपना अपना तरीका से मुहबत के इजहार कर रहलबाँ उनकर गली मुहला सहर पेसावर आपन तरीका से याद कर रहलबाँ हिंदुस्तान के मस्हूर अभिनेता दिलिप कुमार के अचानक मौत से जहां पूरा दुनिया में उनकर लाखोच शहेता इजहार गम के इजहार करतरन ओजे उनकर पुस्ताइनी सहर पेसावर के लोग भी गम में डूप विलगा दिलिप कुमार पेसावर के पुराना मुहला खीसा खवानी बजार में 11 दिसंबर 1922 के पैदा भोईल रही चंद साल के बाद इनकर परिवार मुंबई चली गई पेसावर मुंबई के बीच बटवारा हो चुकलबा सरहत के लकीर खी चुकलबा लेकिनु आपना आखिरी वक्त अपना सहर पेसावर के याद करत रहला है जब भी उसोशल मीडिया पे पेसावर के बारे में खवर देखत रहन तो औकर इजहार जरूर करत रहन। पकेस्तान सरकार बालीबुड में उनकर खिर्मत के सराहत 1977 में निशाने पाकिस्तान के यवाट से नवजले रहे 1987 में जब यवाट लेवे पाकिस्तान गूई रहां तब पेसावर में आपन पुष्तेनी घर के दोरा कुई लन सरकार 2017 में उनका घोर के कौमी बिरास्त करार देलाज वो या मुजियम बनाने के दिया